Hello friends, welcome back to Sansi. Friends, आज का जो हमारा टॉपिक है वेरी सिंपल और वेरी इजी और वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, linear combination and spanning sets. अपने पिछले लेक्चर में मैंने डिस्कस किया था वेक्टर सब स्पेस के बारे में और उसके एग्जांपल्स देखे थे हम लोगों ने और उसके कंसेप्ट को समझा था कि कैसे वो हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। और वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है वेक्टर सब स्पेस का, अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ पहले उसको जाके देखिए, वो लेक्चर नंबर थर्ड है linear algebra का, ठीक है। ये लेक्चर नंबर फोर्थ है और इसमें मैं आपको बताऊंगा linear combination and spanning of set. तो पहले तो linear combination की डेफिनेशन देख लेते हैं और ये क्या कहता है इसके बारे में समझते हैं और फिर उससे रिलेटेड क्वेश्चन करते हैं, फिर स्पैनिंग ऑफ सेट देखेंगे, फिर वो क्या कहता है उसके बारे में समझेंगे और उसके क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। पहले हम लोग समझेंगे कि linear combination कहता क्या है। तो हमारे पास क्या होता है, लेट कर लिया मैंने कि यहाँ पर वी हमारा कोई वेक्टर स्पेस है ओवर द फील्ड एफ, ठीक है। हमने लेट कर लिया कि वी मेरा क्या है, वेक्टर स्पेस है ओवर द फील्ड एफ, और मुझे इस बात को समझना है कि linear combination किसका दिखा रहा हूँ। तो मैं बोल रहा हूँ कि linear combination मुझे किसका दिखाना है, तो ए वेक्टर हमने एज्यूम कर लिया कि ए वेक्टर है कोई मेरे पास यहाँ पे वेक्टर वी, और ये वेक्टर जो है वो किसका है, वो वेक्टर हमने माना, वो वेक्टर मेरा बिलोंग करेगा वी में। वी मेरा क्या है, वही वेक्टर सभी, वो वेक्टर स्पेस है मेरे पास, ठीक है, क्लियर हो गया। और मैं कह रहा हूँ इसका एक कॉम्बिनेशन, linear combination, तो इज अ linear combination, इसी वी का मुझे ये जो वेक्टर वी है इसी का मुझे linear combination बनाना है। देखो कैसे, is a linear combination, is a linear combination, ठीक है, of vectors, of vectors u one, u two and so on u one, ठीक है। ये सभी वेक्टर वो कहाँ होने चाहिए, इज इन वी, यानी कि उसी स्पेस में बिलोंग होनी चाहिए। यानी समझना मैंने क्या बताया, मैंने आपको ये कहा कि हमारे पास कोई एक ये हुआ vector space, this is called vector space V. हमने कहा वी इसी का कोई एक मेंबर है, ठीक है, और यू वन यू टू भी इसके कोई मेरे मेंबर है, मतलब u one u two u three and so on u n. और हमने कहा कि इस वी को कुछ ऐसे रिप्रेजेंट किया जाए, ठीक है, वेक्टर के मतलब कि ऐसे रिप्रेजेंट करें, मतलब कैसे रिप्रेजेंट करना मैं भी आपको, आपको समझाता हूँ, इसी से मैं समझा दूंगा, ठीक है, बहुत अच्छे से क्लियर से हो जाएगा, थोड़ा सा डेफिनेशन को ध्यान से समझिए। तो हमारे पास क्या है कि let a vector space V over the field F, तो ये फील्ड है मेरे पास, ठीक है। तो यानी कि मुझे क्या करना चाहिए, तो यहाँ से ये हम लोग इसका linear combination दिखा रहे हैं of vectors u one u two and so u one in V, वो कैसे हो पाएगा, इफ ये linear combination कैसे हो पाएगा वो मुझे समझना है, इफ दे आर एग्जिस्ट, ये main important point, if there exist scalars. अगर मैं linear combination तभी दिखा पाऊंगा जब यहाँ पे कुछ स्केलर्स एग्जिस्ट हो जाएं जो इनके साथ अगर सम में रखा जाए, प्रोडक्ट सम में स्केलर साथ, तो वो हमारा वी बन जाए। तो मतलब कैसे मैं आपको समझाता हूँ कैसे, there exist a one a two and so on a n, right, in V, sorry in F, यानी कि ये एफ के ही मेंबर हो, मतलब ये मैं फील्ड से कोई स्केलर्स उठाऊं और ठीक है इसके साथ मैं एग्जिस्ट कब करेगा, मतलब मैं यहाँ पे कुछ स्केलर ऐसे उठाऊं और इस वेक्टर के साथ मैं प्रोडक्ट करके ऐड करूं तो मेरे पास क्या मिल जाए, ये मेरा ये वेक्टर we मिल जाए। मैं आपको समझाता हूँ कैसे, that is such that, मैं आपको समझाता हूँ मैं क्या बोल रहा हूँ। मैं बोल रहा हूँ we equal to, मतलब वी को मैं कुछ ऐसा एक्सपेंड करूँ, ऐसा एक्सपेंड करूँ कि किसको linear combination के साथ, u one and a one के साथ ऐसे मल्टीप्लाई करके मैं एडजस्ट करूं, ऐसे मेरे पास स्केलर्स एडजस्ट हो जाएं, जिसके साथ मैं अगर इस फॉर्मेट में रखता हूं, किस फॉर्मेट में, a one u one plus a two u two plus and so on a n u n, ठीक है, तो मुझे वेक्टर we मिल जाए। ये वेक्टर मुझे वी, ये कोई स्पेस नहीं है, ये मेंबर है वी का, इस वी का ये मेरा मेंबर हुआ, ठीक है, ये वेक्टर मिल जाए। मैं आपको क्या बता रहा हूँ, यहाँ पे मैं फील्ड से, ये फील्ड जो मेरा है, इस फील्ड से मैं कुछ ऐसे स्केलर उठाऊं और इस वेक्टर के साथ मल्टीप्लाई करके अगर मैं लीनियर सम करता हूँ, ठीक है, तो ये मेरा वेक्टर we मुझे मिल जाए, तो मैं तब कहूँगा कि मेरा क्या होगा, linear combination होगा। बात समझ में आ रही है? अगर मैं अपने एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाऊं तो, तो आपको ज़्यादा क्लियर होगा, ठीक है। तो मैं आपको समझाता हूँ, ये थोड़ा सा इस बात को समझना। इसके डेफिनेशन को कुछ ऐसे भी कहा जा सकता है कि मैं क्या करूँ कि इसके वी का एक ऐसा linear combination बनाऊँ, मैं वी का एक ऐसा linear combination बनाऊँ u one u two u three का, यानी ये जो मेरा v स्मॉल we है जो वी में मेरा बिलोंग कर रहा है, इसका मैं कुछ ऐसा linear combination बनाऊं किस वेक्टर का, u one u two and so on u n का, ठीक है, कि वो क्या करे, if there exist, if there exist is a solution of two vector equation, याद रखना, there exist if it solution of vector equation, और किस वेक्टर का इक्वेशन का ये सोल्यूशन होना चाहिए, v equal to x one u one plus x two u two plus and so on x n u n. चलो मैं इसको वेरीफाई और समझा के आपको करके बताता हूँ ताकि आपको ये समझ में आए कि मैंने आपको बताया क्या है, ठीक। एग्जाम्पल देता हूँ तो आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है, अभी ये आपको पूरा का पूरा क्लियर हो जाएगा। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, कोई वी ले लेता हूँ, वी वही वी है मेरा जिसको मैं अभी समझा रहा था आपको। वी लिया मैंने थ्री कामा, ठीक है, सेवन कामा माइनस फोर, ये बिलोंग कर रहा है आर थ्री में, यानी कि मेरा वेक्टर स्पेस हो गया। और इसको एज ए linear combination दिखाना है, इसको मुझे एज ए linear combination, linear combination दिखाना है किसके साथ, ऑफ वेक्टर्स, ऑफ वेक्टर्स ये U one, U two and U three के साथ। कैसे मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। मेरे पास दिया गया ये one comma two comma three, ये दिया गया। यू टू मेरा दिया गया है two comma three comma seven and U three मेरा दिया गया three comma five and comma six. इसके साथ मुझे linear combination दिखाना है इसका, ठीक है। तो कैसे, कैसे ये linear combination होगा तो मैं आपको समझाता हूँ। पहले हम लेट कर लेते हैं कोई स्केलर, लेट करते हैं हमको यहाँ पे स्केलर, स्केलर लेट कर लेता हूँ मैं आपके सामने, ठीक है। Alpha one, alpha two, alpha three, there are scalar जो कि बिलोंग करेंगे आर में, ठीक है। स्केलर है क्योंकि मेरे पास फील्ड कैसा होगा, रियल नंबर होगा, तो मैं उसमें बिलोंग कर रहे हैं मेरे पास ये, ठीक है। अब मैं क्या कहता हूँ कि linear combination को कैसे लिखना चाहिए था, मैंने आपको बताया था कि स्केलर के साथ, यानी alpha one U one plus alpha two U two plus alpha three U three, ठीक है। तो ये मेरे पास अगर इस कॉम्बिनेशन में लिख दिया जाए तो काम हो जाएगा मेरा, ठीक है। तो मैं इसको कॉम्बिनेशन के साथ राइट करता हूँ, तो ये वी मैंने राइट कर दिया, वी वेक्टर मैंने राइट किया, वी मेरे पास है three seven minus four and alpha one मुझे नहीं पता, नोन है, मैं निकालना चाहता हूँ तभी तो मैं राइट करूँगा, ठीक है। यहाँ पे यू वन क्या होगा मेरे पास, one two three and plus alpha two, ठीक है। एंड you to मेरे पास क्या होगा, यू टू मेरे पास हो जाएगा two three seven and plus alpha three and यहाँ से मेरा यू थ्री क्या हो जाएगा, यू थ्री हो जाएगा मेरे पास three five and six, right. अब इस बात को थोड़ा और समझिए, अच्छे से क्लियर करिए। तो ये मेरे पास हो गया। मैं इसको alpha one alpha two alpha three की वैल्यू निकालना चाहता हूँ, solution of alpha one alpha two alpha three, यहाँ पे सोल्यूशन एग्जिस्ट होना चाहिए। मैंने बोला ना देयर एग्जिस्ट सोल्यूशन, तो मतलब सोल्यूशन एग्जिस्ट होना चाहिए। मैंने आपको डेफिनेशन क्या बोली, आई थिंक मैं आपको एक बार फिर से रिमेंबर करा दूँ डेफिनेशन मैंने आपको क्या बोला। डेफिनेशन मैंने लास्ट में मैंने आपको बोला था कि यहाँ पे X one X two X three है जो मेरे पास हैं, ये क्या होंगे, सोल्यूशन है वो जो कि एग्जिस्ट होने चाहिए। तो ये सोल्यूशन अगर एग्जिस्ट हो रहा है, अगर सोल्यूशन एग्जिस्ट हो रहा है तो मैं कहूँगा हाँ ठीक है भाई, अगर यहाँ पे इफ सोल्यूशन एग्जिस्ट हो जाए, क्या हो जाए, सोल्यूशन मेरा एग्जिस्ट हो जाए, solution. तो ये linear combination पॉसिबल है। अगर सोल्यूशन एग्जिस्ट नहीं है तो linear combination पॉसिबल नहीं है। ये बात समझ में आई नहीं है? तो मुझे सोल्यूशन एग्जिस्ट कराना है और कुछ नहीं करना है। क्या करना है? सोल्यूशन एग्जिस्ट कराना है। तो इस बात को मैं देखो अभी समझाता हूँ आपको, क्लियर कर देता हूँ कि कब मेरा linear combination एग्जिस्ट होगा कब नहीं होगा, ठीक है। तो ढंग से क्लियर हो जाएगा अभी आपको। चलो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ से आपका हो जाएगा ये, ठीक है, three seven minus four equal to, और ये मेरा इधर बनेगा, चलो कर लीजिए, तो हो जाएगा alpha one plus two alpha two and plus यहाँ से थ्री अल्फा थ्री, ये बनेगा मेरे पास two alpha one plus three alpha two, ठीक है, and plus five alpha three, यहाँ से बन जाएगा three alpha one plus seven alpha two and plus six alpha three, ये मेरे पास बनेगा। अब देखो कहानी, तो that is यहाँ से आपका हो जाएगा ये alpha one plus two alpha two plus three alpha three, ठीक है, यहाँ से ये हो जाएगा अल्फा थ्री और ये हो जाएगा इक्वल टू थ्री, और यहाँ से हो जाएगा two alpha one plus three alpha two plus five alpha three equal to हो जाएगा मेरे पास सेवन, एंड ये यहाँ से हो जाएगा three alpha one plus seven alpha two plus six alpha three equal to minus four. अब इसको आपको सॉल्व करना है, ठीक है, इसको आपको सॉल्व करना है, चाहे जिस मेथड से करिए, चाहे नॉर्मल मेथड से करिए, चाहे जिस मेथड से करिए, ठीक है। तो मैं इसको जो सॉल्व करूँगा, मैं इस मेथड सॉल्व करूँगा। वैसे सॉल्व करने का अपना अपना तरीका होता है, चाहे जिस मेथड से सॉल्व कर लीजिए, चाहे आप सब्स्टिट्यूशन मेथड लगा लीजिए, चाहे आप एलिमिनेशन मेथड लगा लीजिए, चाहे जो मेथड लगाएं। मैं यहाँ पे जो मेथड लगाने वाला हूँ वो आइकलन फॉर्म है, ठीक है। तो आइकलन फॉर्म से मैं इसको सॉल्व करने वाला हूँ। तो यूजिंग आइकलन फॉर्म, और मैं इस फॉर्म के हेल्प से इसको सॉल्व करूँगा, ठीक है। होगा क्या, मैं आपको समझाता हूँ। आप चाहें तो सब्स्टिट्यूशन मेथड से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, वो अलग बात है, आप चाहे जिस मेथड से करें। वन टू थ्री, और यहाँ पे है थ्री, यहाँ पे है सेवन, और यहाँ पे है माइनस फोर, ठीक है। ये मेरे पास है टू थ्री फाइव, मेरे पास है थ्री सेवन सिक्स, ठीक है। अब इसको मुझे सॉल्व करना है, थ्री सेवन सिक्स, चलो सॉल्व कर लेते हैं इसको। तो यहाँ से आपको क्या बन जाएगा, ठीक है, यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम है नहीं आई थिंक। अब यहाँ से हम लोग आगे देखेंगे, इसको आगे सॉल्व करते हैं। अब मुझे क्या करना है, इनको जीरो बनाना है, इस वेक्टर को और इस वेक्टर को जीरो बनाना है। तो कैसे करेंगे, तो फर्स्ट रो में, यानी ये फर्स्ट रो है मेरे पास, इस पूरे फर्स्ट रो में मैं क्या करता हूँ, टू से मल्टीप्लाई यानी माइनस टू से मल्टीप्लाई करके ऐड कर, कर दूँ तो ये जीरो हो जाएगा। और इसके लिए मैं क्या कर दूँ, इसमें माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करके ऐड कर दूँ सेकेंड थर्ड रो में, तो ये मेरे जीरो हो जाएगा। तो मैं इसको जीरो कर रहा हूँ बाई, मैं क्या कर रहा हूँ कि सेकेंड रो को चेंज कर रहा हूँ और फर्स्ट रो में कैसे कर रहा हूँ मैं कि माइनस टू से मल्टीप्लाई करके ऐड कर रहा हूँ सेकेंड रो में, तो ये जीरो हो जाएगा। एंड इसमें क्या कर रहा हूँ मैं कि थर्ड रो को चेंज कर रहा हूँ और फर्स्ट रो में मैं क्या कर रहा हूँ, माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करके ऐड कर रहा हूँ तो जीरो हो जाएगा। तो देखो फर्स्ट रो को तो मैंने चेंज नहीं किया, तो फर्स्ट रो को तो आपको वैसे लिखना पड़ेगा वन टू थ्री और ये हो जाएगा मेरे पास थ्री। चेंज किसको कर रहा हूँ मैं, सेकंड में। तो क्या कैसे कर रहा हूँ कि फर्स्ट रो में मैंने क्या किया, माइनस टू से मल्टीप्लाई किया, इस माइनस टू से मल्टीप्लाई किया और इस वाले रो में मैंने क्या किया, ऐड कर दिया। तो जब ऐड करेंगे तो ये तो एलिमेंट हो जाएगा जीरो, इसमें माइनस टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो माइनस फोर हो जाएगा और थ्री में से ऐड कर रहे हैं तो कितना आ जाएगा, माइनस वन आ जाएगा। एंड इसमें माइनस टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, तो कितना आ जाएगा, माइनस सिक्स आ जाएगा और फाइव में ऐड कर रहे हैं तो कितना आ जाएगा, माइनस वन आ जाएगा। और इसमें अगर मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ माइनस सिक्स हो जाएगा और सेवन में ऐड कर रहा हूँ तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे प्लस का वन हो जाएगा, ठीक है। अब इस टाइप से मैं इसमें कर रहा हूँ तो इधर हो जाएगा मेरे पास जीरो एंड इधर हो जाएगा मेरा वन, इधर हो जाएगा मेरे पास थ्री थ्री या देखो थ्री थ्री या हुआ नाइन और सिक्स में नाइन जाएंगे तो आएगा माइनस के सिक्स में नाइन जाएंगे तो आएगा माइनस के थ्री। और सिमिलर अगर मैं इधर करूँगा तो थ्री थ्री या नाइन और माइनस के नाइन और माइनस के फोर यानी माइनस के अलेवन। ये बात तो क्लियर हो गई आई थिंक, ठीक है। अब यहाँ से आपको क्लियर हो गया, एक बार फिर से देख लें, माइनस थ्री थ्री या नाइन और नाइन फोर थर्टीन, सॉरी अलेवन नहीं थर्टीन, तो इसको क्लियर कर लें, ये हो जाएगा थर्टीन, ठीक है। तो यहाँ आ जाएगा आपका थर्टीन, वो भी माइनस का। तो ये बात आपको समझ में आई नहीं आई, बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब मैं आपको क्या बता रहा हूँ कि मुझे अब ये एलिमेंट जीरो बनाना है, इसको जीरो बनाना है, तो इसको जीरो बनाने के लिए क्या करेंगे हम लोग वो समझ लेते हैं। तो आई होप आपको आइकलन फॉर्म आता है और आपने मेरी पिछली वीडियो देख रखी है तो आपको बहुत अच्छे समझ में आ रहा होगा, ठीक है। अब मैं इसको जीरो बनाना चाहता हूँ तो मैं क्या यूज़ कर रहा हूँ, बाई यूजिंग, मैं इस बार यूज़ कर रहा हूँ कि आर थ्री चेंज हो जाए और आर टू में मैं ओनली वन से मल्टीप्लाई यानी कि वन से मल्टीप्लाई करके ऐड कर रहा हूँ तो जीरो हो जाएगा ऑलरेडी। तो वन टू थ्री और मैं इसको चेंज तो कर नहीं रहा हूँ तो इसको वैसे ही एज इट इज़ लिख दूंगा, ठीक है। यहाँ से हो जाएगा जीरो, ये हो जाएगा माइनस वन और ये हो जाएगा आपके पास वन और ये हो जाएगा आपके पास वन और ये मेरे पास आया जीरो और ये भी मेरे पास क्या हो जाएगा जीरो और ये मेरे पास क्या हो जाएगा माइनस यानी कि माइनस थ्री माइनस फोर और ये हो जाएगा मेरे पास माइनस ट्वेल्व। आई होप आया तो समझ में आ गया, ठीक है। तो बैक सब्स्टिट्यूशन के इसको यहाँ से हुआ तो इसको मैं अगर अपने वेक्टर के फॉर्म में लिखना चाहूँगा तो यहाँ से आपको क्या बन जाएगा उसको समझते हैं। तो यहाँ से हो जाएगा आपके पास alpha one plus two alpha two plus three alpha three equal to three, ये बना। और यहाँ से बना minus alpha two minus alpha three equal to one बना। यहाँ से बना minus four alpha three equal to minus twelve बना, ठीक है, ये मेरे पास बना। बैक सब्स्टिट्यूशन मेथड लगा दो, बैक सब्स्टिट्यूशन लगा देना, बैक सब्स्टिट्यूशन मेथड, ठीक है। तो बैक सब्स्टिट्यूशन मेथड से हम लोग इसको कर सकते हैं, ठीक है। करना क्या है भाई, मतलब यहाँ से देखो अल्फा थ्री का मान आएगा, यहाँ से देखो इस वाले इक्वेशन से क्या आएगा, तो इस वाले इक्वेशन से आ जाएगा अल्फा थ्री का मान, तो आएगा alpha three equal to four three या ट्वेल्व हो जाएगा, फोर थ्री या ट्वेल्व और माइनस माइनस आपका क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, यानी कि अल्फा थ्री इक्वल टू कितना आएगा, थ्री। और अल्फा थ्री का मान अगर आप यहाँ उठा के रखेंगे तो यहाँ से आएगा अल्फा टू का मान, तो यहाँ से आपका आ जाएगा अल्फा टू का मान, और अल्फा टू कितना आ जाएगा आपके पास, अगर थ्री उठा के रखेंगे तो बहुत सिंपल तरीके से, तो कितना आ जाएगा अल्फा टू बराबर, बोलो भाई अल्फा टू माइनस फोर करके देख लो, माइनस थ्री रखे देखे आ जाएगा, ठीक है, माइनस फोर। तो alpha two minus four, alpha three minus sorry plus का थ्री आ गया, तो मैं इसमें उठा के रख रहा हूँ, तो यहाँ से अल्फा वन क्या आ जाएगा वो देखो, alpha one equal to three और अल्फा टू की वैल्यू माइनस फोर होगा, फोर टू ज़ा एट हो जाएगा, थ्री थ्री या नाइन हो जाएगा, और नाइन में एट जाएंगे वन आएगा, वन इधर माइनस कर लो भाई, तो आपके पास कितना हो जाएगा टू। तो अल्फा वन मेरे पास कितना आएगा, टू आएगा, और यहाँ से अल्फा टू कितना आएगा, माइनस फोर आएगा, और अल्फा थ्री कितना आएगा, थ्री आएगा, ठीक है। तो मेरे पास वैल्यूज़ आ चुकी हैं। फिर अपने पुराने फॉर्म में चलते हैं। तो मेरा पुराना फॉर्म क्या था समझिए, तो यहाँ से हम लोगों ने क्या किया, यहाँ से वैल्यू लिख लेता हूँ मैं आपकी। तो यहाँ से मुझे मिला अल्फा वन इक्वल टू कितना मिला, अल्फा वन इक्वल टू मुझे मिला two, and alpha two equal to मुझे कितना मिला, वो माइनस फोर मिला, and alpha three equal to कितना मुझे मिला, अल्फा थ्री इक्वल टू मुझे मिल रहा है यहाँ पे आपका थ्री, ठीक है। सभी वैल्यूज आ चुकी हैं। एक बार मैं अपने फॉर्म को दिखाता हूँ आपको फिर से एक बार। तो ये मेरा फॉर्म था, ठीक है, ये मेरा फॉर्म था linear combination के लिए, तो ये फॉर्म था जी, ये फॉर्म था और ये मेरे पास वेक्टर्स थे, ठीक है। तो इसी वेक्टर्स को इस्तेमाल करते हुए मैं फिर से अपने फॉर्म को राइट करता हूँ। यहाँ पर वेक्टर्स मेरे पास क्या है, चलो वेक्टर्स को मैं आपके सामने उठा के लेकर चलता हूँ, ठीक है, और इनको हम लोग राइट कर लेते हैं।
ठीक है, तो मेरे पास वेक्टर्स हैं, चलो इनको ले लेते हैं अपने साथ, ठीक है, और लेकर चलते हैं। तो ये वेक्टर्स हैं, चलो मैं आपको डायरेक्टली सॉल्व करके बता ही देता हूँ यार, ठीक है। ये वेक्टर्स हैं मेरे पास, वेक्टर्स मेरे पास क्या थे, we equal to यहाँ पे था alpha one U one plus alpha two alpha two U two plus alpha three U three, और हमारे पास वैल्यूज़ क्या हो गई अल्फा वन की, वो रख दो तो ये हो जाएगा two U one plus sorry minus, ठीक है, माइनस यहाँ से हो जाएगा फोर you to और प्लस यहाँ से हो जाएगा थ्री यू थ्री। एक बात मैं आपको समझा दूँ, यहाँ से जो वैल्यू सॉल्व करोगे ना U one U two U three के अगर मान रख के इसको अगर कैलकुलेट करोगे तो वी की जो वैल्यू थी ना आप देखने को पाएंगे, अगर इसको आप इस पूरे को अगर आप कैलकुलेट करके देखें तो आपको वी ही आएगा, समझे नहीं समझे, आपको क्या आएगा, वी ही आएगा। तो इसी को बोलते हैं linear combination. I hope आपको समझ में आया होगा कि linear combination कैसे निकालते हैं। तो ये मेरा क्या था, linear combination ही है और बहुत ही ईजी था, ठीक है, इसको फाइंड कर पाना बड़ा सिंपल था। तो क्लियर हो चुका, I hope आपको ये क्वेश्चन क्लियर हो चुका होगा। इसमें कुछ खास था नहीं। तो मेरे पास क्वेश्चन कैसा था मैं आपको फिर से बार दिखा दूं। तो मेरे पास क्वेश्चन ये था कि ये मेरे पास क्वेश्चन था और यहाँ से मैंने V one V two V three की वैल्यू रख दी, ये मेरा U one U two U three की वैल्यू थे, ठीक है, और यहाँ से मैंने you one you to की वैल्यू रख के इसको सिंपली कैलकुलेट कर लिया और आंसर आ गया था, ठीक है। तो ऐसे आप लोग निकालते हैं, linear combination दिखाते हैं। और मैं एक क्वेश्चन और लेता हूँ आपके सामने, ठीक है, ताकि आपको क्लियर हो जाए कि कैसे हम linear combination यहाँ पे दिखाएंगे। तो एक क्वेश्चन और आपके सामने, ठीक है, ताकि कंसेप्ट को और अच्छे से आप क्लियर कर पाएँ। क्वेश्चन नंबर टू, देखो जब भी कोई क्वेश्चन लगाएं तो पहला काम है आपको क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना हो, उसके बाद फिर उस कंसेप्ट को समझना है कि वो क्या बोल रहा है। तो आपको ऑटोमेटिक जितना भी आपको काम होगा ना वो ऑटोमेटिक आपको समझ में आ जाएगा। इस बार जो कॉम्बिनेशन आपको बनाना है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन मेरे सामने है कि we, we equal to जो मेरे पास दिया जा रहा है वो ये दिया जा रहा है कि थ्री टी स्क्वायर, ठीक है, प्लस पॉलिनोमियल से रिलेटेड है फाइव टी और minus five as a linear combination, as a linear combination, as a linear combination of, of the polynomials पॉलिनोमियल्स, ठीक है। पहला पॉलिनोमियल्स मेरे पास क्या है, पी वन इक्वल टू मेरे पास ये है कि t square plus two t plus one. दूसरा पॉलिनोमियल मेरे पास क्या है, पी टू इक्वल टू मेरे पास है टू टी स्क्वायर, ठीक है, plus five t and plus four. And P three मेरे पास क्या है, पी थ्री मेरे पास है t square plus three t and plus six, ये मेरे पास है। मेरे पास ये पॉलिनोमियल्स हैं और इनको मुझे एज ए linear combination दिखाना है, ठीक है। तो कैसे दिखाएंगे, तो लेट कर लेते हैं, कोई स्केलर सेलेक्ट कर लेते हैं, लेट स्केलर्स। तो यहाँ पे स्केलर सेलेक्ट कर लेते हैं, लेट स्केलर्स मेरे पास हो जाएंगे alpha one, alpha two, alpha three are scalars. समझ में आई नहीं आई? तो ये ऐसे मैंने स्केलर सेलेक्ट कर लिए हैं। अब मुझे क्या करना क्या है, इसको जो मेरा पॉलिनोमियल दिया गया है इसको मुझे एज ए linear combination दिखाना है। तो अभी मैंने आपको जैसा बताया वैसे कर लो आप। तो three t square plus five t minus five, ये हुआ is equal to alpha one P one plus alpha two P two plus alpha three P three. चलो भाई कर लें, इनके साथ आप अगर linear combination में रखेंगे तो इक्वल टू आपको क्या मिल जाएगा, तो अल्फा वन को पी वन के साथ मल्टीप्लाई करना है और प्लस कर देना है, अल्फा टू को पी टू से मल्टीप्लाई करना है, प्लस कर देना है, अल्फा थ्री को पी थ्री मल्टीप्लाई करना है और ऐड कर देना है। ऐड करेंगे तो टी स्क्वायर लेंगे कॉमन हम, तो आपको सामने क्या मिल जाएगा, alpha one plus two alpha two और प्लस अल्फा थ्री, ठीक है। पहले मैं अपने टी स्क्वायर वाले में मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करके लिखा मैंने, ठीक है, ये मेरे पास टी स्क्वायर वाला टर्म है जिसमें मैंने मल्टीप्लाई करके लिखा। अब उसमें अल्फा वन, इसमें अल्फा वन से, इसमें अल्फा टू से, इसमें अल्फा थ्री से और ऐड कर दिया, तो ये बना मेरे पास। सिमिलरली आप टी के पास मल्टीप्लाई करके आप राइट करेंगे तो मेरे पास क्या हो जाएगा वो बताएं। तो आपके सामने हो जाएगा टू, टी के लिए मेरे पास राइट कर रहा हूँ मैं, तो हो जाएगा मेरे पास क्या, हो जाएगा two alpha one, two alpha one plus five alpha two plus यहाँ पे three alpha three plus. Similarly मैं किसके लिए राइट करूँगा, मैं राइट करूँगा कांस्टेंट के लिए, तो यहाँ पे हो जाएगा मेरे पास कांस्टेंट के लिए हो जाएगा क्या हो जाएगा, alpha one and plus four alpha two and plus six alpha three, ठीक है, ये मेरे पास हो जाएगा। अगर आप इसके साथ क्या करेंगे, कंपेरिजन करेंगे, कंपेरिजन करेंगे तो इनके कॉफिशिएंट इक्वल हो जाएंगे आपस में, क्योंकि अगर दो पॉलिनोमियल इक्वल हैं तो सिंपल सी बात उनके कॉफिशिएंट क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो कॉफिशिएंट में मतलब ये इधर थ्री है मेरे पास, इधर ये है, तो मतलब ये हो जाएगा, ये इक्वल हो जाएगा थ्री के, और मेरे पास इधर कौन है, फाइव है, इधर मेरे पास ये पॉलिनोमियल, तो ये मतलब ये इक्वल हो जाएगा फाइव के, और कांस्टेंट इक्वल हो जाएगा कांस्टेंट के। तो सिंपल मेरे पास ये हो जाएगा यहाँ से ये निकल के आ जाएगा। चलो मैं राइट कर देता हूँ, तो यहाँ से मैं डायरेक्टली मैट्रिक्स फॉर्म बना ले रहा हूँ, ठीक है, आप समझदार हैं, क्लियर कर लेंगे। तो यहाँ से मैट्रिक्स फॉर्म बन जाएगा मेरा, क्या बन जाएगा, one two one and two five six and one three six, ये गया, और यहाँ पे मेरे पास आ रहा है थ्री फाइव और यहाँ पे आ रहा है माइनस फाइव। आई होप आपको यहाँ तक क्लियर हो चुका है, ठीक है। अब मुझे ये करना क्या है, वही काम अभी मैंने आपको बताया जैसे कि उसी काम के अकॉर्डिंग बाई मुझे इसको जीरो बनाना है और इसको जीरो बनाना है, तो कैसे करेंगे, by R two one minus one कर देते हैं and R three one minus one कर देते हैं। तो यहाँ से आपको क्या मिल जाएगा, यहाँ से आपको जो मिल रहा है उसको राइट कर लो, ठीक है। तो ये हो जाएगा वन जीरो जीरो, यहाँ से हो जाएगा टू, ये तो चेंज होने वाला है नहीं क्योंकि इसको तो मैंने चेंज ही नहीं किया, ठीक है। ये हो जाएगा थ्री। अब इसको चेंज करते हैं, इसमें क्या करना है, माइनस वन से मल्टीप्लाई, सॉरी माइनस टू से, माइनस टू से मल्टीप्लाई करके करना है और इसको माइनस वन, ठीक है। तो माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे, अगर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वन आएगा, इसमें माइनस टू से मल्टीप्लाई करके सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आएगा, ये वन आएगा। इधर करेंगे तो थ्री टू सिक्स में यहाँ माइनस वन आएगा, ठीक है। अगर मैं इधर करूँगा तो कितना आ जाएगा, यहाँ से अगर मैं माइनस वन से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो ये आ जाएगा फोर आ जाएगा। इधर कितना आ जाएगा मेरे पास, इधर मेरे पास आ जाएगा फाइव, और इधर मेरे पास कितना है माइनस के, और यहाँ पे माइनस वन यानी माइनस एट, कन्फर्म। तो ये मेरे पास हो जाएगा। सिमिलर मैं आगे बढ़ाता हूँ मामले को, तो यहाँ से आगे बढ़ता है मामला, तो यहाँ से आपको क्या मिलता है, ठीक है, ये मैट्रिक्स हो गया। अब इसको आगे देखो, राइट क्लिक किया जाए, इसमें कुछ खास तो है नहीं, पहले रो को तो चेंज करने की जरूरत है नहीं, तो इसको वैसे लिख दो एज इट इज, इसको वैसे ही हम लोग लिख दे रहे हैं। अब यहाँ पे समझने वाली बात है, ये तो जीरो हो चुका है, इसको भी हम चेंज नहीं करेंगे क्योंकि मुझे लास्ट वाला चेंज करना है तो मैं उसको ध्यान दूंगा। तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा, ये इसमें मैं क्या कर रहा हूँ, माइनस फोर से मल्टीप्लाई करके ऐड करूँगा तो ये हो जाएगा मेरे पास जीरो, और इसमें माइनस फोर से मल्टीप्लाई करके ऐड करूँगा तो ये हो जाएगा मेरे पास वन, और इसमें माइनस फोर से मल्टीप्लाई करके ऐड करूँगा तो ये हो जाएगा मेरे पास प्लस का माइनस का फोर, ठीक है। तो आई होप आपके यहाँ तक क्लियर हो चुका। एक बार देख लेते हैं कि क्या दिक्कत है। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, माइनस फोर से मल्टीप्लाई किया और इसमें क्या कर दिया मैंने ऐड, ठीक है। तो माइनस फोर से अगर मल्टीप्लाई करके ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा आपके पास, जी जीरो। अच्छा एक चीज़ यहाँ से समझते हैं, थोड़ा सा मैंने कहीं मिस किया है, मैं देखूंगा ये कहाँ मैंने मिस किया। हाँ एक बार इसको समझें, यहाँ पे आपने क्या किया, माइनस क्या किया, माइनस वन से मल्टीप्लाई किया और सब्ट्रैक्ट किया, ठीक है। माइनस वन से मल्टीप्लाई किया और सब्ट्रैक्ट किया तो ये मेरे पास आया था फोर। हम्म, चलो ठीक है, ये मेरे पास क्या था, पहली बात वो लिखो। ये मेरे पास था अल्फ़ा वन माइनस फोर यानी प्लस फोर अल्फ़ा टू, ये प्लस सिक्स, यहाँ पे होना चाहिए था फोर, ये मिस हुआ था। यहाँ पे क्या होना चाहिए, फोर होना चाहिए था। तो यहाँ से ये क्या हो जाएगा आपका, ये फोर होना चाहिए था। चलो ये फॉल्ट हुआ था, ये क्या था फोर, लास्ट पॉइंट में क्या था मेरा फोर था ना, ये यहाँ पे फोर होना चाहिए था। तो यहाँ क्या क्या आ जाएगा आपके पास, फिर यहाँ से टू आ जाएगा, ठीक है। ये हम्म अब सही जा रहा है। तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, यहाँ से ये तो वैसे भी जीरो बनाना है, चलो ठीक है, लास्ट स्टेप हटाओ क्योंकि वो फोर के अकॉर्डिंग सॉल्व किया था मैंने। अब चलो ठीक, तो ये हो जाएगा जीरो, और अगर मैं टू से इसमें मल्टीप्लाई करके इसमें सेपरेट कर रहा हूँ तो ये हो जाएगा थ्री, और यहाँ पे अगर टू से मल्टीप्लाई करके इसमें सेपरेट कर रहा हूँ तो कितना हो जाएगा, टू जाएगा यानी कि सिक्स, कन्फर्म, तो माइनस सिक्स आ जाएगा। तो ये मेरे पास होगा। तो इससे मेरे पास वैल्यू क्या बनी वो लिखो, तो ये बना alpha one plus two alpha two plus alpha three equal to three, एक बना, एक बनेगा alpha two plus alpha three equal to minus one, और एक बनेगा alpha three alpha three equal to minus six. Back solving करेंगे हम लोग, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा, यहाँ से alpha three equal to minus two मिल जाएगा, और यहाँ से आपको क्या मिलेगा, यहाँ से मिल जाएगा अल्फ़ा टू इक्वल टू, अगर माइनस थ्री टू यहाँ पे रखेंगे तो यहाँ क्या आ जाएगा, प्लस का वन आ जाएगा। और जब मैं ये सारी वैल्यूज़ यानी अल्फ़ा टू अल्फ़ा थ्री मैं यहाँ पे उठा के रखूँगा तो अल्फ़ा थ्री रखूँगा माइनस टू और अल्फ़ा वन रखूँगा टू, सॉरी वन, तो यहाँ से हो जाएगा टू एंड माइनस टू यानी जीरो हो जाएगा, यानी अल्फ़ा वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास, थ्री आ जाएगी। तो कोई दिक्कत आई नहीं यहाँ तक, आई होप आपको पूरा क्लियर हो चुका है। Three one and minus two confirm. तो मेरे पास वैल्यूज़ हो गई हैं सभी, और वैल्यूज़ को अगर हम उसमें उठा के रखते हैं तो मेरे पास linear combination बन जाएगा। तो क्या हो जाएगा linear combination, ज़रा देखें। तो ये हो जाएगा v equal to three P one, ठीक है, और plus P two and minus two P three. तो ये मेरा linear combination होगा। आई आप पूरी तरीके से समझ पा रहे हैं नहीं समझ पा रहे, मैं क्या समझा रहा हूँ आपको, बहुत क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है? अगर क्लियर नहीं हो रहा है तो आप एक दो एग्जांपल और देखें तो आपको पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। मैं एक दो एग्जांपल आपके लिए और ले रहा हूँ, ठीक है। अब इसमें आपको पूरी तरीके से ध्यान अगर देखोगे तो बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा कि कैसे हमारे ये क्वेश्चन होंगे। तो एक क्वेश्चन और लेते हैं हम लोग, ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री।
क्वेश्चन नंबर थ्री में मैंने आपके सामने क्या क्या रखा, तो v is equal to हमारे पास है one comma minus two comma five in R three, ठीक है। उसको एज ए linear combination दिखाना है किसके साथ, you one मेरे पास दिया गया इसमें one comma one comma one, U two मेरा दिया गया इसमें, ठीक है, one comma two comma three and U three इसमें दिया गया मुझे two comma minus one comma one. ये मेरे पास क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के थ्रू बहुत सिंपल तरीके से मुझे सोल्यूशन करना है। पहले तो आपको इसके लिए लेट कर लेना, मैं डायरेक्टली कर रहा हूँ, ठीक है। V equal to alpha one U one plus alpha two U two plus alpha three U three, ये मेरे पास बन रहा है। अब समझो इसको, तो वी मेरा कितना है उसको राइट करो। अगर मैं डायरेक्टली राइट कर लूँ मैं अपने फॉर्म में तो कोई दिक्कत है नहीं, बार बार एक ही चीज़ बताने में क्या है, आप समझदार हैं, क्लियर कर लेंगे, ठीक है। तो मैं इसको डायरेक्टली अपने फॉर्म में राइट कर रहा हूँ, मैट्रिक्स फॉर्म में राइट कर रहा हूँ, ठीक है। तो one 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 two three two minus one one and मेरे पास one minus two and five. Clear नहीं क्लियर है? एकदम क्लियर है ना कि कैसे ये हुआ, ठीक है। अब इसको कर लेते हैं भाई, आगे बढ़ा देते हैं मामले को। अब यहाँ से समझो, इसको मैं जीरो बना रहा हूँ, ठीक है, वही second row and third row को। ओके, फर्स्ट ये जीरो गया, वन वन टू, I hope आपको क्लियर हो रहा है ना, डायरेक्टली कर रहा हूँ, ठीक है। मैं यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ से आपका हो जाएगा टू, ये हो जाएगा माइनस थ्री, और ये हो जाएगा मेरे पास, ये हो जाएगा, हम्म, ये हो जाएगा माइनस वन, और यहाँ से क्या आएगा, ये ये आ जाएगा मेरा वन, ये आ जाएगा मेरे पास माइनस थ्री, और यहाँ पे आ जाएगा मेरे पास, ये आ जाएगा फोर। क्लियर है यहाँ तक, कोई डाउट तो नहीं है? चलो ठीक, अब आगे देखो, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं यहाँ से लिख सकता हूँ ऐसे, और ये हो जाएगा, ये तो भाई फर्स्ट रो तो चेंज होने वाला है नहीं यार, ठीक है, तो फर्स्ट रो को वैसे लिख दो, एज इट इज वैसे लिखा जाएगा, और सेकंड रो भी चेंज होने वाला है नहीं, तो सेकंड रो को भी आप एज इट इज वैसे ही लिख दो, ठीक है। थर्ड रो में क्या हो जाएगा, जीरो बनाना है मुझे, तो ये तो जीरो ऑलरेडी है, तो जीरो बनाना ही है, तो हमने क्या किया, इस वाले में माइनस टू से मल्टीप्लाई करके ऐड कर दिया तो जीरो हो जाएगा। माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो उससे इसमें माइनस सिक्स हो यानी कि प्लस सिक्स हो जाएगा, और ऐड करेंगे तो हो जाएगा फाइव हो जाएगा। और यहाँ पे अगर माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा मेरे पास, minus six sorry plus six हो जाएगा, और इसमें अगर ऐड करेंगे तो सिक्स फोर कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा, ठीक है। बैक सब्स्टिट्यूशन मेथड से अगर आप सॉल्व करेंगे तो अल्फा वन कितना आ जाएगा, अल्फा वन आपके पास देखो यहाँ से सॉरी अल्फा थ्री, तो अगर यहाँ से आप देखोगे तो five alpha three equal to ten, तो यानी अल्फा थ्री इक्वल टू कितना आएगा, टू जा, टू आ जाएगा, ठीक है। अल्फा टू देखो तो मेरे पास अल्फा थ्री आया तो अल्फा थ्री की वैल्यू टू यानी थ्री टू जा सिक्स हुआ, माइनस के उधर गया प्लस में हुआ, ठीक है, तो प्लस का सिक्स और सिक्स में थ्री गए थ्री, तो यानी कि यहाँ से अल्फा टू की वैल्यू कितनी आएगी, प्लस का थ्री आएगी। Alpha one alpha two alpha three की वैल्यू यहाँ रखो, ठीक है, तो अल्फा थ्री तो हो गया टू, टू टू जब फोर हो गया और यहाँ थ्री यानी तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री, यहाँ आ गया फोर, यहाँ आ गया थ्री, तो थ्री और प्लस फोर, थ्री फोर कितने होते हैं सेवन, सेवन, ठीक है, और प्लस के उधर गए माइनस में, तो वन में सेवन गए यानी कि माइनस सिक्स, यानी अल्फा वन की वैल्यू माइनस सिक्स। एक बार आप भी करके देखें कि हमारा यही आता है कि कुछ और आता है, ठीक है भाई, मैंने तो कर लिया, एक बार आप भी करके देख लें और डाउट हो तो बताना, ठीक है। तो यहाँ से ये हो गया। अब हम लोग आगे बढ़ाते हैं मामले को, सॉरी, हम्म, अब ये गया यहाँ से, भाई आपको करना ही क्या था, linear combination दिखाना तो हो गया linear combination, बस वी के साथ रख दो इसको, तो हो जाएगा टू, सॉरी अल्फा वन की वैल्यू पहले, तो ये आपका हो जाएगा minus six U one and plus three U two and plus two U three, हो गया linear combination आपका, ठीक है। तो I hope आपको क्लियर हो रहा है कि कैसे हम लोग linear combination यहाँ पे दिखाएंगे। अब हम लोग आगे भी समझते हैं कब हमारा linear combination पॉसिबल नहीं होता है, ठीक है, उसको भी समझते हैं और क्लियर कर लेते हैं कि क्या होता है, क्या कब पॉसिबल होता है और कब पॉसिबल नहीं होता है। तो एक एग्जाम्पल और, ठीक है, इसी बात पे आपको क्लियर भी हो जाएगा। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं, ये क्वेश्चन और देख लेते हैं हम लोग, ठीक है। इस क्वेश्चन से और क्लियर हो जाएगा आपको, जैसे हमने दिया v इक्वल टू, ठीक है, two minus five and three in R three, ठीक है, और as a linear combination of vectors U one equal to U one मैंने ले लिया, ठीक है, one minus three and two, ठीक है, एंड we मैंने ले लिया यहाँ पर, वी मैंने ले लिया two, sorry U two, U two ले लिया मैंने टू, और यहाँ से माइनस फोर, और यहाँ से आपका हो जाएगा माइनस वन, एंड यहाँ से मैंने ले लिया यू थ्री, यू थ्री मैंने ले लिया वन माइनस फाइव एंड यहाँ से मेरा हो गया सेवन, ठीक है। अब देखते हैं, अब इसको सोल्यूशन करते हैं linear combination के थ्रू और समझते हैं। थोड़ा डायरेक्टली मैं करूँ कोई दिक्कत तो नहीं यार, अगर मैं इसको ऐसे लिख लूँ तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से मेरे पास हो जाएगा वन माइनस थ्री टू, अब इतने क्वेश्चन कर लिए तो आपको करने का पैटर्न पता चल गया होगा, ठीक है। टू माइनस फोर और यहाँ पे माइनस वन और यहाँ पे आया आपका वन और यहाँ से माइनस फाइव और यहाँ से आपका है सेवन और, और ये आपका हो जाएगा टू, ये हो जाएगा माइनस फाइव और ये हो जाएगा आपका पास थ्री, ठीक है। अब इसको देखते हैं भाई, अब यहाँ से मुझे इसको जीरो बनाना है, इसको जीरो बनाना है तो इसमें क्या करेंगे, थ्री से मल्टीप्लाई करके ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा जीरो। तो पहले तो रो को तो हम छूने वाले हैं नहीं, तो पहले रो को तो वैसे एज it is लिख दें, कोई दिक्कत तो है नहीं, तो हमने उसको ऐसे लिख दिया, ठीक है। अब इसमें हम क्या कर रहे हैं, माइनस से यानी थ्री से मल्टीप्लाई करके ऐड कर रहे हैं तो ये हो जाएगा मेरे पास जीरो। थ्री टू सिक्स अगर ऐड कर रहे हैं तो आ जाएगा टू, और थ्री वन जा थ्री और ऐड करें माइनस टू, और यहाँ पे अगर three two sorry three two जा सिक्स इसमें ऐड कर रहे हैं तो यानी वन। इतनी बात तो क्लियर हो चुकी है, ठीक है। अब इसको समझ लेते हैं। तो यहाँ से अगर हम टू माइनस टू ऐड कर रहे हैं, इसमें माइनस टू इस वाले रो में माइनस टू से मल्टीप्लाई कर लो और इस वाले रो में क्या कर दो, ऐड कर दो, तो क्या आएगा, इधर जीरो आ जाएगा, इधर क्या आएगा टू टू जा फोर माइनस फोर और माइनस वन यानी माइनस फाइव हो जाएगा। और इधर मैं करूँगा तो मेरे पास क्या आएगा, टू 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 वन जा टू, और अगर सेवन में सब्ट्रैक्ट करोगे यानी प्लस का फाइव आ जाएगा। और यहाँ से आपका क्या आएगा, two minus four minus four आएगा, ठीक है। और थ्री में अगर हम ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा मेरे पास, माइनस वन आ जाएगा। कंफर्म, टू टू जा फोर और माइनस का, और इसमें थ्री में ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस वन, कंफर्म, ठीक है। अब हम लोग इसको क्या करते हैं ना, आगे बढ़ाते हैं। अब इसमें मुझे ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करना है जिसके साथ मैं इसका ऐड करूं तो क्या आ जाए, जीरो आ जाए। तो देखो पहले रो को तो हम टच करने वाले हैं नहीं, तो उसको वैसे लिख दूँ, ठीक है। सेकेंड रो को मैं क्या कर रहा हूँ, सेकेंड रो को भी टच करने की कोई ज़रूरत है नहीं, क्योंकि मुझे एक्लन फॉर्म बनाना है तो सेकेंड रो को टच करने की कोई ज़रूरत नहीं, उसको भी वैसे लिख दो। अब बची बात थर्ड रो की, तो इसको समझते हैं। इसमें मैं क्या करता हूँ, फाइव बाई टू को फाइव बाई टू से मल्टीप्लाई करके अगर मैं ऐड करता हूँ तो जीरो हो जा रहा है और ये भी जीरो हो रहा है, ठीक है। और इसमें अगर फाइव बाई टू से मल्टीप्लाई करके मैं ऐड कर रहा हूँ, कितने से, फाइव बाई टू से मल्टीप्लाई करके मैं ऐड कर रहा हूँ तो यहाँ से बन रहा है, किसमें ऐड कर रहा हूँ मैं, माइनस सॉरी तो वन में ऐड कर रहा हूँ मैं, ठीक है, माइनस वन में। तो क्या हो जाएगा मेरे पास थ्री यानी कि टू वन जा टू, और ये आ जाएगा minus two plus five by two यानी कि मेरा हो जाएगा थ्री बाई टू। तो ये आ जाएगा यहाँ से थ्री बाई टू। कन्फर्म है ना, कोई दिक्कत तो है नहीं यहाँ पर, ठीक है। तो ये मुझे मिल गया। तो आप समझ पा रहे हैं, थोड़ा ध्यान दें यहाँ पर, क्या ये सोल्यूशन है मेरा, तो अब ध्यान देने वाली बात है, ठीक है। तो मैं आपको करके दिखाता हूँ एक बार, इस लैंग्वेज को मैं कंप्लीट करता हूँ थोड़ा सा, आपको समझ में आ जाएगी कि सोल्यूशन क्यों नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से हो जाएगा alpha one plus two two alpha two और प्लस यहाँ से हो जाएगा alpha three equal to two, और एक बना, एक बना मेरे पास एक बना मेरे पास टू अल्फ़ा टू और प्लस सॉरी माइनस यहाँ से हो जाएगा two alpha three equal to one बना और एक बना मेरे पास zero alpha three equal to यहाँ से थ्री बाई टू। आपने एक मैंने आपको उस दिन भी बताया था, मैंने लीनियर सिस्टम में भी नहीं बताया था आपको, linear system of equation, sorry system of linear equation में आपको मैंने बताया था कि अगर A X equal to B का फॉर्मेट है और उसमें अगर ए मेरा नॉन जीरो है और बी अगर ए मेरा क्या सॉरी ए मेरा जीरो है, मैंने आपको ये बताया था कि अगर ए मेरा क्या हो जाए जीरो हो जाए, ठीक है, ए मेरा क्या हो जाए जीरो और बी मेरा अगर नॉन जीरो होता है तो इस वाले केस में क्या होता है, नो सोल्यूशन होता है। मैंने आपको बताया था कि इस वाले केस में क्या होता है, नो सोल्यूशन होता है। अगर इस केस में मेरा नो सोल्यूशन है तो अब, अब इसमें अपनी पूरी बात को कंप्लीट करता हूँ। नो सोल्यूशन है तो भैया जी अगर अल्फ़ा थ्री नहीं फाइंड किया जाएगा तो अल्फ़ा टू भी नहीं फाइंड किया जा सकता और अल्फ़ा वन भी फाइंड नहीं किया जा सकता। तो मैं क्या कह सकता हूँ कि ना तो मेरा अल्फ़ा वन निकलेगा तो ना तो मतलब कि इसका सोल्यूशन फाइंड नहीं किया जाता। तो आप डायरेक्टली ये कह दें कि इसका सोल्यूशन एग्जिस्ट नहीं होगा, ठीक है, डज नॉट एग्जिस्ट। तो सोल्यूशन डज नॉट, ठीक है भाई, डज नॉट, ओहो, डज नॉट एग्जिस्ट. अगर सोल्यूशन डज नॉट एग्जिस्ट है तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर सोल्यूशन डज नॉट एग्जिस्ट होता है तो आप सीधे बोल देना कि दस वी वी, ठीक है, can not be, can not be written, written as a linear combination of u1, u2, u3, ये बात बोलेंगे। मतलब मैं अब v को linear combination as a u one, u two, u three के फॉर्म में नहीं दिखा सकता, ठीक है। अगर सोल्यूशन डज नॉट एग्जिस्ट होता, हमने पहले बताया था देयर एग्जिस्ट सोल्यूशन, मतलब मैंने आपको पहले बता दिया था कि एग्जिस्ट होना चाहिए। अगर सोल्यूशन एग्जिस्ट नहीं हो रहा है तो सिंपल है, इसका linear combination पॉसिबल नहीं है। तो linear combination तभी पॉसिबल होता है जब सोल्यूशन मेरा क्या होता है, एग्जिस्ट होता है। अब आपको फाइनली पूरी बात समझ में मेरी आई होगी कि हाँ ये क्या मैं बोल रहा था अभी इतनी देर से, ठीक है। तो क्लियर हो चुका है, कोई दिक्कत नहीं, किसी भी फॉर्म से किसी भी तरीके से आप linear combination उसका दिखा सकते हैं, आई होप, ठीक है। पूरी बात समझ में मेरी आपको आ चुकी होगी। तो एक दो क्वेश्चन और ले लें कि अब आप कर सकते हैं अपने आप से, क्या लगता है कि क्या कर सकते हो, ठीक है, तो कर सकते हो। तो एक क्वेश्चन मैं फिर भी मैं लूँगा आपके लिए और आप कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं करेंगे तो ए, मतलब कि कर ही सकते हैं यार। अभी स्पैन बताएंगे उसमें कर सीख लेना, स्पैन में भी थोड़ा बहुत इसका काम आता है, ठीक है, वो भी तो यही कुछ बोलता है सिमिलर। तो मैं आपको बताता हूँ कि स्पैन होता क्या है, ठीक है, सेट ऑफ ऑल कॉम्बिनेशन, तो मैं आपको बताऊंगा अभी क्या होता है ऑल linear combination, ठीक है। तो बहुत अच्छे से क्लियर करूंगा, लेकिन फिलहाल के लिए एक क्वेश्चन और देखते हैं, उसके बाद आगे चलते हैं, ठीक है। चलो एक क्वेश्चन देख लेते हैं यार, इसके बाद क्या दिक्कत है, एक क्वेश्चन और देखने में क्या जाता है अपना।
देखिए जितने क्वेश्चन आप कर डालो वो भी अपने आप से करोगे ना तो ज़्यादा अच्छी बात है, ठीक है। जितने क्वेश्चन आप कर पाओ तो उतना ही मज़ा आने वाला है, ठीक है। एम मेरे पास कोई मैट्रिक्स होगा एम, ठीक है, वो एम मेरे पास क्या है, वो एम मान लिया मेरे पास ये है फोर सेवन, ठीक है, सेवन नाइन, ये मेरा एम है, और उसको as a linear combination, ठीक है, of the vectors of, sorry of the vectors ही है, मैट्रिसेस कौन बने, of the matrices, of the matrices A B C, ठीक है, इनके लिए। तो ए मेरे पास क्या होता है, ए मेरे पास हो जाता है यहाँ पर वन वन वन, ठीक है। बी मेरे पास क्या होगा, बी मेरे पास हो जाएगा one three two four, and C मेरे पास क्या होगा, सी मेरे पास हो जाएगा वन वन फोर फाइव, ठीक है, ये मेरे पास है। इनका linear combination दिखाना है तो आप जानते हैं linear combination, इसके लिए लेट कर लीजिए भाई, हमने इसके लेट कर लिया alpha one alpha two alpha three, और आप करके दिखा दीजिए। तो एम मेरे पास क्या है, एम मेरे पास है फोर सेवन सेवन नाइन, ठीक है, उसको linear combination दिखाइए तो हो जाएगा alpha one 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 plus alpha two, ठीक है, one two three four and and alpha three plus alpha three, और यहाँ से आपको हो जाएगा वन वन फोर फाइव। इसके साथ linear combination दिखाना है आपको। तो क्या हो जाएगा भाई यहाँ से, तो यहाँ से आपका हो जाएगा, यहाँ से आपका बन जाएगा भाई अल्फा वन, ठीक है, plus alpha two, alpha one plus alpha two and plus alpha three, ये बना। इधर बन जाएगा मेरे पास alpha one plus two alpha two and plus alpha three, ये बना। यहाँ से बन जाएगा मेरे पास alpha one plus three alpha two plus four alpha three, ये बना। और यहाँ से आपका बन जाएगा, अ, alpha one plus four alpha two और प्लस फाइव अल्फा थ्री। कर लेना भाई इतना तो ठीक है। अब कंपेयर कर लोगे, दो मैट्रिक्स इक्वल तभी होती हैं जब उनके करस्पॉन्डिंग एंट्रीज क्या हो, इक्वल हो, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि alpha one plus alpha two plus alpha three equal to four, alpha one plus two alpha two plus alpha three equal to seven and alpha one plus three alpha two plus four alpha three equal to seven. और यहाँ से मेरे पास आया कंफर्म है ना, कोई दिक्कत तो है नहीं यहाँ तक, ठीक है। और यहाँ से आपका हो जाएगा alpha one plus four alpha two plus five alpha three equal to nine. इनको अगर आप कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, तो कैलकुलेट करने के बाद जो हमारे पास वैल्यूज आएंगी एक्स वाई जेड की, sorry alpha one alpha two alpha three की, वो क्या हो जाएगा, अल्फा वन इक्वल टू मेरे पास आएगा minus one, alpha two equal to मेरे पास आएगा three and alpha three equal to मेरे पास आएगा टू। कैलकुलेट आप कर लेना, ठीक है। तो आप ये जो alpha one alpha two alpha three के मान आए हैं आप उनको रखेंगे तो फॉर्म में, तो मेरे पास हो जाएगा M equal to two A plus three B and minus C, इस तरीके से। I hope आपको पूरा क्लियर हो चुका है, ठीक है। अब तो आप linear combination फाइनली दिखाई लेंगे, ठीक है। अब हम आपको लेकर चलते हैं स्पैनिंग ऑफ सेट्स। तो यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे लीनियर स्पैन के बारे में, क्या होता है लीनियर स्पैन, ठीक है। तो हमने मान लिया कि किसी वी वेक्टर को एज ए linear combination किसी U one U two U three के लिए हम दिखाते हैं, यू एन के लिए, ठीक है। हम लोग वेक्टर क्या दिखाते थे, linear combination दिखाते थे, बस में नहीं आ रही। और ये सारे वेक्टर मेरे किसी वेक्टर स्पेस वी में बिलोंग करते थे, क्लियर हो रहा है। तो इसको अगर मैं एज ए स्पैन की बात करूंगा कि एज ए स्पैन मैं बात करूँ span of, span of U one U two and so on U N, ठीक है। और मैं बात करूं ये होगा तो ये तभी पॉसिबल है द कलेक्शन ऑफ इसके लिए all linear combination of this vector, इसके जितने वेक्टर के linear combination बन सकते हैं उनका कलेक्शन ले लिया जाए, उनका कलेक्शन ले लिया जाए तो वो मेरे क्या होंगे, वो मेरे, ठीक है, सच that वो मेरा लीनियर स्पैन होगा। बस समझना मेरी बात को, अभी मैं समझाता हूँ, थोड़ी अपनी बात को क्लियरफाई कर देता हूँ कि मैं बोल क्या रहा हूँ। मैंने कहा कि इन वेक्टर के जितने भी linear combination बन सकते हैं पॉसिबल linear combination, उनका एक कलेक्शन ले लो तो वो क्या होंगे, स्पैन होगा, ठीक है, वो क्या होगा, स्पैन होगा। तो द कलेक्शन ऑफ, मैं क्या कह रहा हूँ, the collection of, collection of all linear combination और linear combination, ठीक है, linear combination of V one V two and so on V N, ठीक है, it's called, it's called linear span, linear span of vectors, of vectors v1, v2 and so on vn, ठीक है। और इसको हम लोग डिनोट कैसे कहते हैं, it is denoted by, it is denoted by, denoted by, इसको मोस्टली एल एस से लोग दिखाते हैं, ठीक है। काफ़ी बुकों में इस टाइप से लिखा रहता है, तो ये भी हमारा होता है, और काफ़ी जगह इसको ऐसे भी लिखा जाता है स्पैन, ठीक है, ऑफ एस ऐसा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, और जहाँ पे ये ऐसा रहता है और ये भी दिखा देते हैं कि S is a subset of क्या होता है, V over the field, V over the field F, यानी जो सेट बनेगा, स्पैन बनेगा, वो किसका सबसेट होगा, वो वेक्टर स्पेस का क्या होगा, सबसेट होगा। ये बात हमारी डेफिनेशन की कहती है। मैं अपने एक प्रॉब्लम को डिस्कस करना चाहूँगा इसमें। मेरे सामने एक प्रॉब्लम है, ठीक है, उस प्रॉब्लम को मैं क्लियर करना चाहूँगा कि वो क्या प्रॉब्लम कह रहा है, उसको समझते हैं हम लोग, ठीक है, और क्लियर करते हैं। तो प्रॉब्लम कहता क्या है उसको समझते हैं। प्रॉब्लम में कह रहा है कि इज, क्वेश्चन समझो क्या बोल रहा है, इज द वेक्टर, वेक्टर और यहाँ पे है वन जीरो जीरो ट्रांसपोज लगा हुआ है, ठीक है, is, is the span of, span of the, ठीक है, vectors, vectors four two seven transpose and three one four transpose. ये मेरा क्वेश्चन है, ठीक है। अब इसको आपको डिस्कस करना और बताना है कि क्या इसका मेरा पॉसिबल है या नहीं स्पैन। तो क्लियर कर लेते हैं यार, स्पैन पॉसिबल है या नहीं। तो अल्फा वन, ठीक है, alpha one four two seven plus alpha two three one four equal to one zero zero, confirm है। चलो भाई कर लेते हैं, तो ये मेरे पास बनेगा। तो इसको एक्लन फॉर्म कर लेते हैं, use echelon form, use echelon form कर लेते हैं डायरेक्टली, ठीक है। कौन टाइम ले, ज़्यादा टाइम मत लो, इस टाइप के काफ़ी क्वेश्चन आप कर चुके हो ऑलरेडी, तो बस आपको इसको सिंपली सॉल्व कर लेना है। सॉरी ये फोर था, ठीक है, और इसको सिंपली सॉल्व कर लेना है। तो ये जीरो बनाना है, ये जीरो बनाना है, इसको सिंपली सॉल्व कर लो अपने अकॉर्डिंग, इसको सॉल्व कर लेना और अपने अकॉर्डिंग मैं इसको डायरेक्टली राइट कर रहा हूँ, ठीक है, बिकॉज अभी तक हम लोग यही पढ़ रहे थे यार, तो अब बोर हो चुका हूँ इसको बता बता के, तो आप इसको थोड़ा सा सिंपली अपने अकॉर्डिंग सॉल्व करना, ठीक है। तो मैं डायरेक्टली इसको राइट कर रहा हूँ अपने फॉर्म में, ठीक है। तो मेरा फॉर्म ये बन जाएगा, आप सॉल्व करके देखना ये आ जाएगा, ठीक है ना। और ये मेरे पास वन, ये मेरे पास जीरो, तो ये चीज़ ऐसा है। तो क्या यहाँ पे सोल्यूशन होगा, देखो इधर जीरो हो चुका है, इधर ये नॉन जीरो है, तो क्या सोल्यूशन होगा, तो नो होगा, there is no solution, there is no solution, ये बात कंफर्म हो गया। अगर सोल्यूशन नहीं है तो यहाँ पे कोई linear combination पॉसिबल होगा, तो मैं इसको linear combination में नहीं लिख सकता हूँ, तो बस हो गया, linear combination में नहीं लिखा जा सकता तो बोल देंगे no, can not be right written in linear combination form. बात समझ में आ गई, कोई डाउट तो नहीं है। तो बस ऐसे ही आपको डिस्कस करना था, कोई खास इसमें नहीं था। तो मैं कुछ प्रॉपर्टीज़ देखता हूँ यार, ठीक है, मैं कुछ प्रॉपर्टीज़ देखूंगा किसकी, लीनियर स्पैनिंग की, और क्लियर करूंगा, ठीक है। तो यहाँ से आएगा प्रॉपर्टीज़, प्रॉपर्टीज़ देखते हैं तो आपको क्लियर हो जाएगा। ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना। लेट कर लो कि जो मेरा लीनियर स्पैन आता है वो सबसेट होता है किसका, वी का, ठीक है। देन देन तुम्हारे पास क्या क्या सिचुएशन हो सकती हैं। पहली सिचुएशन ये हो सकती है कि लीनियर स्पैन जो होगा एल एस, ठीक है, वो is a sub space, is a sub space, ठीक है, ऑफ वी. पहला पॉइंट ये होगा। दूसरा, दूसरा पॉइंट ये होगा कि डब्लू, अगर मेरे सब स्पेस है वी का, अगर अनदर कोई डब्लू है, W is a sub space of V, अगर ऐसा है देन हम लोग कह सकते हैं, हम लोग क्या कहेंगे कि लीनियर स्पैन जो आएगा वो इसका भी सबसेट होगा, सब स्पेस होगा, ठीक है, सॉरी सबसेट होगा, ठीक है, ये बात आप याद रखना। तो क्लियर हो चुका है कि नहीं हो चुका, ठीक है, फर्स्ट पॉइंट क्लियर हो चुका होगा आई होप। सेकंड, इनको यूज करेंगे हम लोग अपने कहीं ना कहीं डेफिनेशन में यूज करते रहेंगे आगे जब हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। अभी तो बहुत सीरीज बनने वाली है, इसमें लंबी सीरीज चलेगी। Is sub sub space, sorry R sub space space of V over the field F, ठीक है। देन फर्स्ट इसमें प्रॉपर्टी क्या कहती है, फर्स्ट कहती है कि अगर आप उनका लीनियर सम करते हैं W one plus W two is a sub space, is sub space of V और the field F, surface sub space of V of V over the field F. Proof, proof I think कर लेंगे, लेकिन फिर भी मैं आपको अगर बता दूं तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलो इसके प्रूफ को देख लेते हैं, आपको प्रूफ समझा देता हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए कि कैसे हो रहा है, ठीक है। समझाता हूँ। ये W one W two sub spaces of V, W one and W two are sub spaces, sub spaces of V over the field F. पहली बात तो अब ये समझिए कि अगर डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू मेरे पास ऐसे हैं, ठीक है, जो कि सब स्पेसेस वी के, तो आप लीनियर सम कर रहे हैं W one plus W two का। मैं आपको बता दूं लीनियर सम का मतलब इनके जो वेक्टर्स हैं उनका सम कर लो, एक्स वन और plus x two such that x one belong करेगा डब्ल्यू वन में एंड एक्स टू बिलोंग करेगा डब्ल्यू टू में। ये इसको बोलते हैं लीनियर सम। इसको क्या बोलते हैं? लीनियर सम। ये लीनियर सम होता है मेरा, ठीक है। तो ये मेरा लीनियर सम होता है। मैं लीनियर सम को क्या दिखाना चाहता हूँ कि अगर वो मेरे सब स्पेसेस हैं, ये लीनियर सम भी क्या होगा, सब स्पेस होगा, मैं ये बताना चाहता हूँ, ठीक है। तो कैसे लीनियर सम मेरा सब स्पेस होगा भाई, उसको समझते हैं कैसे वो सब स्पेस होगा। अगर ये सब स्पेस है, डब्ल्यू वन भी मेरा सब स्पेस है, डब्ल्यू टू भी मेरा सब स्पेस है, तो ये पक्की बात है कि वो तीनों कंडीशन सेटिस्फाई करता होगा। पहला कौन सा कंडीशन सेटिस्फाई करता होगा? पहला वो जीरो वेक्टर सेटिस्फाई करता होगा कि जीरो वेक्टर मेरा सेटिस्फाई हो रहा होगा, ठीक है। फिर वेक्टर एडिशन एंड फिर स्केलर मल्टीप्लिकेशन, ये तीनों कंडीशन मेरा क्या कर रहा होगा, सेटिस्फाई ऑलरेडी कर रहा होगा। कौन? डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू, क्योंकि वो गिवन में हो गया ना, वो कि मेरे पास सब स्पेसेस हैं, ठीक है। अगर मेरे पास गिवन में हो गया तो मतलब यहाँ से एक सिचुएशन निकल के आ रही है कि अगर एक गिवन में है तो मतलब यहाँ पे अगर मैं यूज़ करना चाहूँ कि W one is a sub space तो उसकी तीनों कंडीशन में यूज़ कर सकता हूँ, W two is a sub space उसकी मैं तीनों कंडीशन यूज़ कर सकता हूँ। मुझे प्रूव क्या करना है, मुझे प्रूव करना है कि W one plus W two is a sub space, मुझे ये प्रूव करना है, ठीक है। We want to show that कि W one, we want to show that, क्या शो करना चाहते हैं हम लोग कि W one plus W two is a sub space of, is a sub space of V और द फील्ड है। कैसे भाई होगा ये? तो पहली कंडीशन दिखानी पड़ेगी आपको जीरो वेक्टर। मैं कहूँगा कि जीरो वेक्टर इसमें बिलोंग कर रहा है W one plus W two में, तो भाई क्यों कर रहा है? सिंस आपको रीजन बताना पड़ेगा क्यों कर रहा है। अब समझिए, जीरो वेक्टर बिलोंग कर रहा है डब्ल्यू वन में, ऑफकोर्स कर रहा है क्योंकि ये गिवन है, ठीक है। जीरो वेक्टर बिलोंग कर रहा है डब्ल्यू टू में, बिल्कुल कर रहा है। और आप जानते हैं कि अगर आप इनका सम करते हैं, इनका वेक्टर का सम होता है, तो अगर आप जीरो और प्लस जीरो करेंगे तो जीरो प्लस जीरो बिलोंग करना चाहिए W one plus W two में, ऑफकोर्स करना चाहिए। तो इसका मतलब जीरो प्लस जीरो करेंगे आप तो आपको मिलेगा जीरो, ठीक है। तो वो बिलोंग करेगा नहीं करेगा W one plus W two में, यस करेगा। तो जैसे ये कर रही है जीरो वेक्टर हमारा हो गया, ठीक है। अब उसी प्रकार से मुझे देखना है नेक्स्ट सेकंड प्रॉपर्टी देखनी है वेक्टर एडिशन। अब मैं बोलता हूँ कि अगर कोई वेक्टर है, कोई वेक्टर है मेरे पास, ठीक है, जो कि मेरा W one plus W two में बिलोंग कर रहा है, मैं मानता हूँ कि एक्स वन और प्लस एक्स टू बिलोंग कर रहा है मेरे पास W one plus W two, ये दोनों वेक्टर्स हैं, रुक जाइए, एक वेक्टर ये और दूसरा वेक्टर, एक वेक्टर ये है और दूसरा वेक्टर मान लिया मेरे पास ये है कि Y one plus Y two, ठीक है, ये बिलोंग कर रहा है मेरे पास W one plus W two में, ये बिलोंग कर रहे हैं। तो मुझे दिखाना ये है कि आप ये बताओ कि X one plus X two और plus Y one plus Y two belong करेगा W one plus W two में, करेगा तो, लेकिन कैसे मैं आपको बताता हूँ। सिंस समझिए इस बात को भाई, एक्स वन इसको क्लियर कर लेना, बहुत अच्छे से क्लियर करना, ठीक है, कोई डाउट हो तो पूछ लेना। भाई एक्स वन देखो, एक्स वन मेरा बिलोंग करेगा डब्ल्यू वन में, ठीक है। अगर एक्स वन मेरा डब्ल्यू वन में बिलोंग कर रहा है, मान लिया एक्स वन और यहाँ पे वाई वन, ठीक है, एक्स वन वाई वन अगर डब्ल्यू वन में बिलोंग कर रहा है तो आप ये जानते हैं कि फिर X one plus Y one भी कहाँ बिलोंग करेगा, डब्ल्यू वन में। रीजन है, फैक्ट है, ठीक है, सिंपल है। ये समझ में आई कि नहीं आई बात, क्लियर हो गया। तो इसी टाइप से अगर मैं बात करूं यहाँ पर कि एक्स टू और वाई टू अगर बिलोंग कर रहा है डब्ल्यू टू में, तो सिंपल है कि अगर X two plus Y two करेंगे तो भी कहाँ बिलोंग करेगा, डब्ल्यू टू में, ठीक है। अगर यहाँ से देखें वेक्टर की बात करें, ठीक है, यहाँ से मैं अगर वेक्टर की बात करता हूँ तो क्या होने वाला है, तो अगर यहाँ से वेक्टर ऐसे होते हैं, ये बिलोंग कर रहा है, ठीक है, कंफर्म कर रहा है, तो अगर इन दोनों को सम करेंगे, अगर आप इन दोनों का सम करेंगे तो ये हो जाएगा X one plus Y one and plus X two plus Y two, ठीक है। तो कहाँ बिलोंग करेगा, W one plus W two में। अगर ये इसमें बिलोंग कर रहा है, ये इसमें बिलोंग कर रहा है, तो आपको पता है वेक्टर का सम उसके उसके सब स्पेस के सम के सम में बिलोंग करता है, तो कंफर्म, तो ये इसमें बिलोंग करेगा, ऑफकोर्स करेगा। रीजन समझ में आया कि नहीं आया, कंफर्म आया ना, ठीक है। मैं आपको अब आगे बढ़ाता हूँ, तो अगर ऐसा है तो क्लियर है, तो प्रूफ हो चुका है ये कंडीशन, ठीक है। सेकंड भी, तो अब स्केलर मल्टीप्लिकेशन प्रूफ कर लेते हैं यार। स्केलर मल्टीप्लिकेशन बड़ा सिंपल है कि के एक्स वन बिलोंग कर रहा है डब्लू वन में एंड के एक्स टू बिलोंग कर रहा है डब्लू टू में, ठीक है। तो सिंपल है कि K X one plus X two belong करेगा W one plus W two में, तो आपकी स्केलर प्रॉपर्टी भी क्या हो गई, प्रूफ हो गई। तो आपने देखा vector addition, zero vector, scalar multiplication, scalar addition सभी प्रूफ हो रही है, ठीक है। तो सिंपल तरीके से प्रूफ हो गई। सेकेंड प्रॉपर्टी इसको जो थी, सेकेंड प्रॉपर्टी वो ये थी, सेकेंड प्रॉपर्टी ये थी कि linear sum of W one union W two equal to होता है W one plus W two. ये वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, इसको मैं यूज करूंगा, ठीक है भाई। अब चलो प्रॉपर्टीज नंबर आते हैं हम लोग, प्रॉपर्टीज नंबर हम लोग आते हैं थर्ड में, ठीक है। अब इसको समझते हैं। चलो इसके लिए थोड़ा सा कलर चेंज कर लूँ मैं आपके लिए और इसको क्लियर कर लूँ। बहुत ही अच्छी प्रॉपर्टी है, इसको भी समझते हैं, ठीक है, ढंग से क्लियर कर लेना, वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी आपके लिए, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। अब अच्छे समझना, ठीक है। तो यहाँ पे ये होता है कि अगर एस और T is a subset of V over the field F, अगर ऐसा है देन, देन फर्स्ट कंडीशन मेरे पास क्या है, अगर एस, फर्स्ट कंडीशन मेरे पास ये है कि अगर S is a subset of T, अगर एस मेरा सबसेट ऑफ टी है तो linear sum of S is also subset of linear sum of T, ठीक है, लीनियर स्पैन ऑफ टी, बात समझ में नहीं आई, लीनियर स्पैन ऑफ टी ये हो गया। उसके बाद सेकंड प्रॉपर्टी इसकी कहती है, वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है ये, ठीक है। सेकंड प्रॉपर्टी मेरे पास क्या कहती है कि ये हो जाए और यहाँ पे आ जाए S one S plus T और ये हो जाए तो यहाँ से आपका आएगा एस और प्लस यहाँ से आ जाएगा आपके पास टी, ये आ जाएगा, ठीक है। और थर्ड मेरे पास ये है, सॉरी यहाँ से ये आपका यूनियन होता है, ठीक है, यूनियन ऐसा होता है। और थर्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट है, थर्ड प्रॉपर्टी ये कहता है कि S is sub space, sub space of V, so implies that linear sum of, sorry linear span of S equal to S हो जाएगा, ठीक है, linear span of S equal to S हो जाएगा। और यहाँ से क्या होगा, एक लास्ट प्रॉपर्टी मेरे पास आई है, ठीक है, एक लास्ट प्रॉपर्टी मेरे पास है कि एल, ये एल ऑफ एस, ठीक है, इक्वल टू एल एस, ये भाई कर लूँ। अब देखो समझिए भाई, इसको करना कैसे है, इसको करना ऐसे है कि बिकॉज अभी हम लोगों ने देखा, एक प्रॉपर्टी देखी यहाँ से, एक प्रॉपर्टी मैंने देखी, ये देखो इसी प्रॉपर्टी के हेल्प से मैं आपको समझाऊंगा। ये प्रॉपर्टी ये प्रॉपर्टी देखो, इस प्रॉपर्टी के हेल्प से मैं आपको समझाने वाला हूँ, बिकॉज ये प्रॉपर्टी आप समझ चुके हैं तो अब आपको ये समझने में थोड़ी दिक्कत नहीं होगी। तो ये सभी आपको समझ में आ चुकी है ना, तो अब इसको समझने में दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो अब यहाँ से आप समझें इस बात को, क्लियर करें। जैसे कि मेरा ये है कि मैं जानता हूँ कि W one is a subspace, is subspace, ये तो गिवन ही है, is a subspace of V and W two is a subspace of V. अगर ये सब स्पेस ऑफ वी है तो मतलब क्या हुआ, तो इसका मतलब पक्की बात है कि यहाँ पर अगर मैं लूँगा तो ये निकलेगा मेरे पास डब्लू वन, और यहाँ से मैं लूँगा तो ये निकलेगा मेरे पास डब्लू टू, ठीक है। और अगर आप इन दोनों का क्या करते हैं, सम करते हैं, ठीक है, तो W one plus W two equal to तो यहाँ से हो जाएगा W one plus W two, ये हो जाएगा। और यहाँ से आप इनकी वैल्यू उठा के रख दीजिए। तो आपने अभी प्रूव किया था कि ये वैल्यू क्या होती है, इसके इक्वल होती है, तो यानी यहाँ से हो जाएगा आपके पास क्या, सॉरी यहाँ से मैंने एक फैक्ट रॉन्ग कर दिया, ये यूनियन होता है यार, क्या होता है, यूनियन, ये चीज़ है ना। तो यहाँ से ये बात प्रूव करनी है तो कैसे हो जाएगी, तो देखो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से ये बात प्रूफ हो जाएगी सिंपल तरीके से। तो ये चीज़ इक्वल होती है किसके मेरे पास, ये बात इसके इक्वल होती है, तो यहाँ से आपको हो जाएगा linear span of W one union W two equal to linear span of W one और plus linear span of W two. I आपको, आपको समझ में आया होगा कि कैसे हमारा प्रूफ हुआ। बहुत सिंपल था लेकिन फिर भी थोड़ा कंसेप्चुअल तो था ही, इसलिए मैंने आपको बताना उचित समझा, ठीक है। तो आप इसको क्लियर कर चुके हैं।